अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another video. आज की वीडियो में हम HEC के आ, कुछ रूल्स के बारे में बात करेंगे जो पिछले दिनों रिवाइज़ हुए थे और जिसकी उन्होंने प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन 15 नवंबर के बाद होने वाले जितने भी केसेस जमा होने वाले थे उनके ऊपर लागू स्टार्ट कर दी थी। तो आज की वीडियो में हम HEC के कुछ रूल्स के बारे में देखेंगे कि वो क्या क्या इन्होंने अपडेट किए थे, किस तरह अटेस्टेशन का प्रोसेस इस टाइम चल रहा है और उसमें टाइमलाइन अभी कितना रिक्वायर्ड है, फीसिस कितनी है। तो आज की वीडियो में हम ये HEC के हवाले से सारी इन्फॉर्मेशन को कवर अप करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं जी। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि आज हम बात करेंगे HEC की अटेस्टेशन के हवाले से। तो HEC की पहले हम मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं कि HEC के जो पुराने रूल चल रहे थे, जो पुरानी अटेस्टेशन का प्रोसेस चल रहा था वो क्या था। HEC की पुरानी अटेस्टेशन का प्रोसेस ये चल रहा था कि अगर आपने ग्रेजुएशन की डिग्री अगर आपने अपनी अटेस्ट करवानी है तो आप सिंपली HEC की वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट बनाते थे और अकाउंट बनाने के बाद आपने अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री की डिटेल वहाँ पे एंटर कर देनी थी और उसी टाइम उसको आपने अप्लाई कर देना था, था अटेस्टेशन के लिए। तो अटेस्टेशन के लिए जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स थे उसके बाद आपके पास दो मेथड होते थे, या आपने कोरियर सर्विस के थ्रू अटेस्टेशन करवानी है या फिर आपने वॉकिंग के थ्रू अर्जेंटली तौर पर अटेस्टेशन करवानी है। तो वो दो प्रोसेस आपके पास होते थे, वो जो भी आपको कन्वीनियंट होता था आप उसके मुताबिक उसको प्रोसेस कर सकते थे। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में उसमें ये चाहिए होता था कि जो भी डिग्री आपने अटेस्ट करवानी है वो डिग्री आपके पास ओरिजिनल होनी चाहिए, उसकी मार्कशीट ओरिजिनल होनी चाहिए, साथ में एक आईडी कार्ड की फ़ोटोकॉपी होती थी, डिग्रीज़ की कॉपीज़ होती थी और जो आपने अपॉइंटमेंट जनरेट की होती थी, जो फॉर्म फिल किया होता था HEC की वेबसाइट के ऊपर, वो फॉर्म होता था। तो HEC जो वॉकिंग के थ्रू अटेस्टेशन कर रही थी पंद्रह नवंबर से पहले, वो पाँच हज़ार रुपया अर्जेंट की फ़ीस चार्ज कर रहे थे और एक हज़ार रुपया पर डॉक्यूमेंट के हिसाब से फ़ीस चार्ज कर रहे थे। तो पंद्रह नवंबर के बाद अब जो अब इनके नए रूल आए हैं, नए रूल में सबसे पहली जो चेंजिंग इन्होंने की है वो है आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स की। तो अभी इन्होंने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में ऐड कर दिया हुआ है कि आपकी अगर आप ग्रेजुएशन की डिग्री को अटेस्ट करवा रहे हैं तो आपके पास आपकी मैट्रिक का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, उसकी मार्कशीट भी होनी चाहिए, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए और उसकी मार्कशीट भी होना चाहिए। अगर आप अपनी मास्टर की डिग्री अटेस्ट करवा रहे हैं तो मास्टर की डिग्री के लिए आपके पास ग्रेजुएट मास्टर की डिग्री ओरिजिनल, मार्कशीट उसकी ओरिजिनल, चाहे एक है चाहे वो तीन हैं या दो हैं, जितने भी पेजेस उसके होंगे वो सब आपके पास ओरिजिनल होने चाहिए। उसके बाद फिर बात करें अगर ग्रेजुएशन की डिग्री, तो ग्रेजुएशन की डिग्री भी मास्टर की डिग्री के साथ आपको रिप्रेजेंट करनी पड़ेगी वहाँ पे। बेशक आपने अटेस्टेशन उसकी ना करवानी हो, लेकिन सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के तौर पे आपको ग्रेजुएशन की डिग्री, उसकी मार्कशीट, उसके बाद आपको मैट्रिक का सर्टिफिकेट असल, उसकी मार्कशीट, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट और उसकी मार्कशीट। उसके अलावा अगर आप फीमेल हैं, मैरिड हैं, तो आपके मैरिज सर्टिफिकेट की कॉपी साथ में लगेगी, वो सूरत में लगेगी अगर आपने अपने आईडी कार्ड के ऊपर अपना नाम अपडेट कर लिया हुआ है। तो आईडी कार्ड की कॉपी एक साथ में लग जाएगी, जो HEC की वेबसाइट के ऊपर आप फॉर्म फिल करते हैं वो फॉर्म उसका साथ में लग जाएगा।
अब भी वो फॉर्म, ये आपके बेसिक डॉक्यूमेंट लगेंगे। इनमें रिलैक्सेशन फ़िलहाल किसी भी डॉक्यूमेंट के ऊपर नहीं है। अच्छा, इसमें जो फीसिस की अब इन्होंने चेंजिंग की थी वो ये चेंजिंग की है कि जो अर्जेंट की फ़ीस पहले पाँच हज़ार थी उसको इन्होंने कम करके तीन हज़ार रुपये कर दी है। बाकी जो डॉक्यूमेंट की फ़ीस थी वो वही है, एक हज़ार रुपये ही है। वो आप कोई भी ओरिजिनल पेपर अटेस्ट करवाते हैं उसकी एक डॉक्यूमेंट की एक हज़ार रुपया फ़ीस चार्ज करते हैं HEC वाले। अगर आप यही किसी कोरियर सर्विस के थ्रू आप अटेस्टेशन करवाते हैं, कोई भी लाइक एक पेपर आप अटेस्ट करवाते हैं तो उसमें एक हज़ार रुपये आपकी HEC की फ़ीस काउंट हो जाएगी, प्लस उसमें दो सौ या तीन सौ रुपये इनके कोरियर सर्विस कंपनी वालों के चार्जेस होते हैं वो उसमें एडिशनली ऐड हो जाते हैं। प्रोसेस का टाइम जो इस टाइम है HEC की वेबसाइट पे लग रहा है कि अगर आपने कोई ऑनलाइन अटेस्टेशन अप्लाई की है, चाहे वो वॉक इन पे की है या आपने कोरियर सर्विस के थ्रू की है, तो एटलीस्ट आपको पाँच से छः दिन आपको सिक्योरिटी का मैसेज आने में लग जाते हैं, अप्रूवल आने में लग जाते हैं। उसके बाद अगर आपने वो कोरियर सर्विस कंपनी के थ्रू अगर आपने अटेस्टेशन अप्लाई किया तो उसके लिए फ़र्दर आपको ten to fifteen working days required होते हैं। अर्जेंट का अभी इस तरह चल रहा है सीन यहाँ पे कि अर्जेंट अगर आपने अटेस्टेशन अप्लाई किया तो एक दिन में या दो दिन में आपको अपॉइंटमेंट सेलेक्ट करने की ऑप्शन आपके पास आ जाती है। तो जैसे ही आप अपॉइंटमेंट अपनी सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपके पास अवेलेबल डेट्स और टाइम आ जाता है, वो आप अपने मुताबिक अपना टाइम और डेट सेलेक्ट करके अटेस्टेशन के लिए उस तारीख और उस टाइम के ऊपर वहाँ पे जा सकते हैं। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट उसी तरह रहेंगे आपके नॉर्मल में भी और अर्जेंट में भी, वो उसमें कोई चेंजिंग नहीं आएगी, वो आपने उसी तरह ही फिल आउट करने होंगे प्रोसेस में। हाँ, इसमें जो एक चीज़ आपने एडिशनली ऐड करनी हुआ करेगी वो ये करनी हुआ करेगी कि जब आप HEC के पोर्टल के ऊपर अपनी एजुकेशन की डिटेल एंटर करते हैं तो सबसे पहले आपने अपनी मैट्रिक की डिटेल को एंटर करना है, उसके बाद आपने इंटरमीडिएट की डिटेल को एंटर करना है, उसके बाद आपने ग्रेजुएशन की डिटेल्स को एंटर करना है। अगर आपके पास मास्टर की डिग्री है तो मास्टर की डिग्री को भी आपने डिटेल को एंटर कर देना है। डिटेल को एंटर करना लाजमी इसलिए है क्योंकि जब आप अटेस्टेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास फॉर्म की ऑप्शन आ जाती है कि आपने अपना मैट्रिक का सर्टिफिकेट, उसकी मार्कशीट, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट और उसकी मार्कशीट को भी अपलोड करना है। तो अपलोड वो उसी सूरत में होंगी जब आपने उनकी डिटेल्स पहले से फिल आउट की होंगी। तो ये सबसे बड़ी HEC की नई अपडेट थी कि जो इन्होंने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में चेंजिंग लेकर आए हैं। कोई ऐसा ख़ास बेनिफिट नहीं लोगों को मिला, बल्कि दूसरा लोगों के लिए एक परेशानी बनी है। परेशानी इस हवाले से बनी है कि मोस्टली लोगों के पास मैट्रिक इंटरमीडिएट के रिज़ल्ट कार्ड नहीं होते, चूँकि वो कुछ लोगों ने ऑनलाइन ही रिज़ल्ट कार्ड अपना देख लिया होता है या उसका प्रिंट आउट निकाल लिया होता है, कुछ लोगों ने रिज़ल्ट कार्ड लिया नहीं होता या कुछ लोगों के पास रिज़ल्ट कार्ड गुम चुका होता है। हालांकि सर्टिफिकेट उनके पास मौजूद होते हैं लेकिन उनके रिज़ल्ट कार्ड मौजूद नहीं होते। तो उस सूरत में जो मैंने पर्सनली तौर पे एक दो बार ट्राई करके देखा है, वो ये करके देखा है कि जब आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे होते हैं, अटेस्टेशन जब आप अप्लाई करते हैं तो उसके बाद जब आप डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं तो अपलोड करते वक्त आपने मैट्रिक की जगह मैट्रिक का सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है और उसकी जो मार्कशीट की अपलोड की ऑप्शन आएगी उसमें भी आपने अपना मैट्रिक का सर्टिफिकेट ही अपलोड कर देना है। तो उम्मीद है कि हंड्रेड परसेंट वो अप्रूवल आपको इसी की बेस के ऊपर अप्रूवल मिल जाएगी। तो ये एक ट्रिक था जो करके देखा है और उसके ऊपर कामयाबी भी हुई है। तो ये ट्रिक आप भी कर सकते हैं, लेकिन मैट्रिक का और इंटरमीडिएट के सर्टिफिकेट आपके पास लाजमी होने चाहिए। मार्कशीट नहीं है तो आप उनकी मार्कशीट की जगह को आप सर्टिफिकेट को ही अपलोड कर दीजिएगा। और इसके अलावा जो टाइम का प्रोसेस वो मैंने आपको बता दिया कि अगर आप कोरियर सर्विस के थ्रू जा रहे हैं तो कोरियर सर्विस के थ्रू आपको at least fifteen to twenty working days required होंगे अटेस्टेशन को कंप्लीट करने के लिए। उसकी बनिस्बत अगर आप अर्जेंट की तरफ जा रहे हैं तो अर्जेंट भी आपको फौरी सर्विस नहीं मिल रही। फौरी सर्विस से मुराद के फौरी से अपॉइंटमेंट में नहीं मिल जाती, आपको कोई दस बारह दिन बाद की ही अपॉइंटमेंट मिल रही होती है। तो अर्जेंट भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है इस टाइम और नॉर्मल की ऑप्शन भी अवेलेबल है। फॉर्म फिल करते हुए ध्यान से फॉर्म फिल किया करें, उसमें कोई गलती ना हुए उसको डबल चेक कर लिया करें, ट्रिपल चेक कर लिया करें, लेकिन बाद में टाइम वेस्ट हो के परेशानी से बचने से बेहतर है कि आप पहले से ही फॉर्म को अच्छे से चेक करके फिर ही अटेस्टेशन के लिए अप्लाई करें। इंफॉर्मेशन आपको मैंने कम्प्लीटली दे रही है और मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ऐसी चीज़ मिसिंग थी जो आपको पूछने के लिए ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर आप HEC की सर्विस खुद से नहीं कर सकते, अगर पास आपके पास टाइम नहीं है सर्विस को हायर करने के लिए या फॉर्म फिल करने के लिए या अटेस्टेशन के प्रोसेस को देखने के लिए, तो आप उसके लिए हमारी सर्विस ले ले सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर मैंने नंबर दिया हुआ है, आप उस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप पर राब्ता कर सकते हैं और वेबसाइट भी विज़िट कर सकते हैं। तो बाकी जो डिटेल्स आपको चार्जेस की डिटेल, हमारे सर्विस चार्जेस की डिटेल है, वो आपको व्हाट्सएप के ऊपर ही बता दी जाएगी। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफिज़। Thank you.